स्वतंतरता दिवस के मौके पर समूचे देश में कारक्रमों का आयोजन किया गया वहीं हिमाचल प्रदेश में जिला कांगडा दिहरा में शहीद भुवनेश डोगरा ग्राउंड में राजस्तरिय द्वर्य रोहन कारक्रम का आयोजन किया गया मुख्यमंत्री सुक्विंदर सिंग्द सुक्षू ने बतौर मुख्यतिती शिर्कत कर राश्ट्रेद भज फेहराया और सभी प्रदेश वासियों को 78 वे स्वतंतरता दिवस के महापर्व की बधाई एवं शुबकाम नहीं दी इस मौके पर उन्होंने आजादी के लिए अपने प्राणों की आहूती देने वाले स्वतंतरता सैनानियों को याद किया वहीं इस तोरान अपने संबोधन में मुख्यमंतरी ने कहा कि तमाम चुनौतियों और विप्रीत परिस्चितियों के बावजूद राज्य सरकार ने करमचारियों के हित में कई एतिहासिक एवं महत्तपून फैसले लिये हैं उनने कहा कि इस वित्य वर्ष में 75 वर्ष या उसे अधिक आयूवर के सभी पैंशनरों और फैमिली पैंशनरों को एरियर प्रदान किया जाएगा कर्मचारियों के हिद में बहुत से फ्रैंस लेकिये हैं मैं गोशना करता हूँ इस पितिया वर्ष में 75 सान की उमर के पैंशनरों और फैमिली पैंशनरों को सारा एरियर दे तिया जाएगा मैं पर्देश के समी करम чारी, अधिकारी और पेंच्नों को भरवसाद लाता हूँ कि परतेश सरकार आतिक आतम लिद्वत्वता के रास्ते पर आगे बढ़ रही है हम अगले वर्षों में चर्मबत प्रीके से प्रदेश के सकारी करमचारी और अधिकारियों की बाकी विंदारियों को भी अदा करेंगे